Hello good evening everyone, मैं Dr. Swati Sharma English Sutra में आप सभी का स्वागत करती हूँ। TourDeForceSeries का आज डे 12 है और आज हम एमसीक्यूज करेंगे जॉन मिल्टन पे, जो कि सेवनटीन सेंचुरी या प्यूरिटन एज के पोएट हैं और प्रोज राइटर भी हैं। अब पहले थोड़ी सी बात जो है कर लेते हैं। पहली बात कि जैसा मैंने आपसे कल कहा था कि हमारा जो बैच है, लाइव बैच, फ्री बैच, सबसे बड़ी बात फ्री बैच, जस्ट लाइक, uh, मैंने आपसे कहा था केवीएस का फ्री बैच 12 तारीख से रात को 8 बजे लाइव शुरू होगा यूट्यूब पर। मैं यूट्यूब पर आप लोगों के साथ आपको पढ़ाने के लिए आऊंगी और, uh, जो 6 से 12 तक और 6 से 12 तक का सिलेबस केवीएस ने दिया है वो हम लोग कवर करेंगे। और कैसे करेंगे, ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पर। और इसके अलावा मैं आप लोगों के साथ आठ से भाई आठ बजे मैं आप लोगों के साथ होंगी। इसके लिए मैंने आपसे कहा था कि भाई 12 तारीख से मैं स्टार्ट कर रही हूँ, क्योंकि 12 तारीख तक का दिन मैंने इसलिए लिया है क्योंकि मैं कभी भी कोई भी किसी भी चीज़ में कि दूसरे क्या कर रहे हैं तो ऐसे नहीं कूद जाती। मुझे रोड मैप तैयार करना पड़ता है कि भाई अगर केवीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से लोगों को पढ़ाना है तो क्या चीज़ें आपको देनी है, उसमें क्या चीज़ें। अगर सिर्फ समरी पढ़ा दी और जो 10th या 12th level के या 6th level के एमसीक्यूज करवा दिए तो केवीएस वो थोड़ी ना पूछेगा। तो ये जो चीज़ है मुझे बहुत सारी चीज़ें सोचनी पड़ती है, करनी पड़ती है। और मैं एक आपको एक और चीज़ बता रही हूँ कि इसमें जितने भी एमसीक्यूज मैं तैयार करूँगी, चैप्टर पढ़ाऊंगी और एमसीक्यूज मैं तैयार करूंगी, वो मेरे तैयार करे हुए होंगे। मैं अपने आप जो है अपने रजिस्टर में लिख कर उन्हें तैयार करूंगी, फिर टाइप करवाऊंगी। तो अगर आप लोगों को मैं मतलब मैं इतनी मेहनत जो है वो आप लोगों के लिए अब करूंगी और मतलब मेरा शुरू हो गया है काम मेरा, आ, थोड़ा बहुत मैंने कर लिया है और थोड़ा बहुत इसीलिए ही मैंने 12 तारीख तक का समय जो है वो लिया है। और जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि TourDeForceSeries, तो ये तो वीडियो सीरीज़ है, ये चलती रहेगी। और TourDeForceSeries में आज से हम जॉन मिल्टन जो है वो स्टार्ट कर रहे हैं। तो चलिए जॉन मिल्टन स्टार्ट करते हैं। एक और चीज़ देखिए, कोटेशन कितनी अच्छी है, you get what you work for not what you wish for. आप वो पाते हैं जिसके लिए आप काम करते हैं, सिर्फ चाहने से कुछ नहीं होता। चाहिए, कुछ चीज सोचिए और उसकी दिशा में कदम बढ़ाइए, तभी चीजें जो है वो होती हैं। और इसके साथ ही ये भाई देखो ऐसा है, पेड बैच जो है मेरा टीजीटी, पीजीटी और D triple S B का, अब तो केवीएस के लिए वो नहीं रहा कि टीजीटी, पीजीटी और डी ट्रिपल एस बी के लिए है आ, video batch, TGT, PGT and D triple S B के लिए।
और टीजीटी का लाइव बैच भी अवेलेबल है। सारी जानकारी आप लोगों को मिलेगी। ये मैं हट जाती हूँ। रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं, literary terms, complete grammar with online test series और स्टडी मटेरियल। Seven eight nine five nine three seven double three eight पर कॉल करके आप बाकी जानकारी ले सकते हैं या प्ले स्टोर से English sutraa का ऐप डाउनलोड करके। तो चलिए अब इसी के साथ स्टार्ट करते हैं, बीच बीच में बात भी करते चलेंगे। और इसके साथ ही पहला क्वेश्चन जो है वो आता है, आज मुझे जुकाम बहुत तेज हो रहा है तो नाक को, आपको ऐसी बजती हुई सी मेरी दिख सुनाई दे रही होगी। <laughs> क्वेश्चन नंबर वन है, मैं हट जाती हूं पहले यहां से। One of the following works of Milton is a prose work, mention that. कौन सा वर्क मिल्टन का? जॉन मिल्टन। सबसे पहले let's talk about John Milton. John Milton जो है ही बिलोंग टू सेवनटीन सेंचुरी, उन्हें बिलेटेड एलिजाबेथन कहता है, कहते हैं। और वो जो है मिल्टन ने जब शुरुआत करी थी तो ही स्टार्टेड राइटिंग पोएम्स। मिल्टन एक बहुत ही ज़्यादा, जो उन्हें लेडी ऑफ द क्राइस्ट कहा जाता था, क्योंकि ना केवल उनके गुड लुक्स की वजह से but because of his prudishness as well. Milton को कॉमेडीज पसंद नहीं थी, उनको ट्रेजेडीज पसंद थी। मिल्टन जो है वो खुद ही उन्होंने ये कहा भी है अपनी बुक में भी कि उनको जो है उन घर में कभी मिडनाइट से पहले उन्होंने कभी पढ़ना नहीं छोड़ा था। वो एक प्यूरिटन थे और प्यूरिटन का मतलब होता है जो बिल्कुल मन का वचन सब तरीके से प्योर प्योर जो होते हैं। जब देश के हालात बदले तो मिल्टन जो है वो क्रॉमवेल के साथ हुए, पार्लियामेंट के साथ हुए। उन्होंने तब पोइट्री छोड़कर पोएम जो है प्रोज लिखना शुरू करा। ये प्रोज जो है जो लिखा है उन्होंने, इसमें से लिसिडस ये उनकी एलिजी है। पैराडाइज रिगेंट और Paradise Lost ये उन्होंने अपने जीवन के लास्ट उसमें लिखा है, ये एपिक्स हैं। रीगेंड मिनी एपिक है और Paradise Lost जो है एक सेकेंडरी एपिक है। और एरियोपेजिटिका उनका एक प्रोज वर्क है। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। एरियोपेजिटिका ये एक पोलेमिकल ट्रैक्ट है, इट्स अ पोलेमिकल ट्रैक्ट। अब मैं इसको साइड में खड़ी होके तभी आप लोगों को बताऊंगी, क्योंकि ये फिर मैं जो है वो बीच में अड़ जाती हूँ और आपको जो है क्वेश्चन नहीं दिखता। ये एक पोलेमिकल ट्रैक्ट है। पोलेमिकल ट्रैक्ट ये किसके अगेंस्ट था? It was against the licensing order of 1643. It was against the licensing order of 1643. और ये 1640 और लाइसेंसिंग ऑर्डर ऑफ 1643 के अगेंस्ट था। ये जो it is titled after Areopagiticus, एक स्पीच थी जो एथेनियन ऑरेटर आइसोक्रेट्स ने फिफ्थ सेंचुरी में बोली थी।
ये एरियोपेजिटिकस से लिया गया था, जो कि एक स्पीच थी जो एक एथेनियन ओरेटर आइसोक्रेट्स के द्वारा बोली गई थी फिफ्थ सेंचुरी में। और थीम क्या है? Freedom of press. Whatever a writer wishes, whatever a writer wants to convey, that should be published. It came in 1644 and Areopagitica, the title has been taken from Areopagiticus, which is a speech that was uh, spoken by the orator Isocrates in 5th century. So this is question number 1, and now let's move to question number 2. Samson Agonistes by Milton. Let's discuss about Samson Agonistes by Milton. Samson Agonistes जो मिल्टन के द्वारा लिखा गया है, मिल्टन ने इसे पोयम कहा है। क्वेश्चन है सैमसन एगनिस्टस बाय मिल्टन क्या है? तो Samson Agonistes by Milton Greek drama की तरह लिखा गया, ग्रीक फॉर्म को रिस्टोर किया गया। ये उनका एक पर्पस भी था कि to restore the Greek calm. और सैमसन एगनिस्टस पैराडाइज रीगेन्ड के साथ ही आया था और ये एक क्लोजेट ड्रामा है। It's a closet drama लिखा गया है, मॉडल है इसका ग्रीक ट्रेजेडी मिल्टन। अच्छा, ये क्लोजेट इसलिए है क्योंकि इस समय तक आ, मिल्टन जो है ये बिल्कुल ग्रीक ट्रेजेडी को रिस्टोर करना चाहते थे, मगर ये सिर्फ पढ़ने के लिए लिखा गया है, ये स्टेज पर दिखाने के लिए नहीं लिखा गया। तो Samson Agonistes by Milton, Milton ने उसे पोयम कहा है, लेकिन अगर ये पूछा था Samson Agonistes according to Milton, तो ये लॉन्ग पोयम है। By Milton it's a play, it's a closet drama written written as a model, written uh, in the model of Greek dramas. तो ये एक प्ले है, क्लोजेट ड्रामा है, इसमें भी ऑटोबायोग्राफिकल टचेस है, क्योंकि इस प्ले में मिल्टन ने सैमसन के बारे में बताया है जो अपनी ही गलती की वजह से अंधा हो जाता है। एंड मिल्टन भी ये महसूस करते हैं अपने जीवन के लास्ट फेज में कि ये जो ब्लाइंडनेस है उनकी, ये उनकी खुद की ही शायद जो है वो प्रदत्त है। अगर आपने उनका ये सोनेट पढ़ा हो, when I consider how my light is spent, तो उसमें पहला जो है, जो फर्स्ट एट लाइंस हैं वो एक क्वेश्चन पूछती है और लास्ट के सिक्स लाइंस उसका आंसर देती हैं कि वह बट पेशेंस टू प्रिवेंट, कि गॉड को जरूरत नहीं है ना तुम्हारे गिफ्ट्स की ना किसी चीज की, जो बेस्ट दोस्त बेस्ट सब वो जो हु वेट पेशेंटली, जो पेशेंटली वेट करते हैं वो भी भगवान की सेवा करते हैं। तो कहीं ना कहीं यही चीज़ मिल्टन को अपने जीवन के अंत में लगी थी। ये प्ले भी ऑटोबायोग्राफिकल पैसेजेस के लिए जाना जाता है, जैसे Paradise Lost अपने ऑटोबायोग्राफिकल पैसेज के लिए जानी जाती है, ऐसे ही Samson Agonistes. From which book has it been taken? To be weak is miserable, doing or suffering. ये बेहद खूबसूरत लाइंस जो हैं ये Paradise Lost की लाइंस हैं। Paradise Lost जो कि एक सेकेंडरी एपिक है। सेकेंडरी एपिक का मतलब क्या होता है? सेकेंडरी एपिक वो एपिक होता है जिसमें जो पोएट होता है वो सोर्स के रूप में विभिन्न बुक्स वगैरह से सोर्सेज, विभिन्न बुक्स में से अपना मटेरियल लेता है, तो इसे सेकेंडरी एपिक कहते हैं। प्राइमरी एपिक होता है जो ओरली ट्रांसमिट होता है, और सेकेंडरी एपिक वो होता है जिसके लिए पोएट बहुत जगह से अपना, अ, जो है अपना मटीरियल लेता है। ये वर्जिल के एनियड से प्रभावित होकर उन्होंने लिखी है। ये 10 बुक्स में पहले आई थी Paradise Lost, उसके बाद ये 12 बुक्स में हो गई, और इसमें मिल्टन ने फॉल ऑफ मैन दिखाया है। और इसके जो इसकी थीम है to justify the ways of God to man. Unknowingly Milton इसमें सैटन के साथ है। ये एपिक अपने ऑटोबायोग्राफिकल पैसेजेस के लिए जाना जाता है, जबकि एपिक की ये खूबी होती है कि एक एपिक जो है उसमें हीरो जो होता है ना, वो हीरो की कहानी बताई जाती है, उसमें कहीं से कहीं तक भी राइटर की पर्सनैलिटी रिफ्लेक्ट नहीं करती, लेकिन इसमें मिल्टन की पर्सनैलिटी रिफ्लेक्ट करती है। विलियम ब्लेक ने तो कहा भी है कि Milton was of devil's party without knowing it, और ये भी क्रिटिक्स ने कहा है कि जब मिल्टन के हाथ बंधे हुए हैं when he writes about God, और मिल्टन बिल्कुल बंधन मुक्त हो गए हैं when he writes about Satan. तो Satan is, uh, is really the hero of, uh, Paradise Lost, not according to Milton, but many critics believe that Satan is the hero of Paradise Lost. ये जो लाइन है ये बेहद खूबसूरत लाइन है। जब, अ, सैटन अपने फॉलोअर्स में एक, अ, जोश जो है वो भर रहा है तो कहता है to be weak is miserable, doing a suffering. अगर आज तुम कमजोर हो तो तुम बहुत ही दयनीय स्थिति में हो, चाहे कुछ कर रहे हो और सफरिंग तुम्हारे लिए इमानेंट है। To be weak is miserable, कमजोर नहीं पड़ना है क्योंकि इस लड़ाई को हमें आगे बढ़ाना। सैटन की स्पीच बहुत ही खूबसूरत स्पीच है।
क्वेश्चन देख लीजिए अब। Which of the following is a pastoral poem by Milton? Now let's understand what is the meaning of pastoral poem. A pastoral poem is that poem in which the background is rural and the poet is in the guise of a shepherd, and if it is an elegy, he laments over the death of, uh, his friend, the fellow shepherd. And this poem is Lycidas. Lycidas एक पेस्टोरल एलिजी है। इसमें ये मिल्टन ने अपने दोस्त एडवर्ड किंग के लिए लिखी थी। ये पोएम मिल्टन ने तो अपनी पोएम्स बहुत बाद में पब्लिश करवाई। ये पोएम जस्टा एडुआर्डो में पब्लिश हुई थी, जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स ने अपनी श्रद्धांजलि एडवर्ड किंग को दी थी। उन्हीं में से एक श्रद्धांजलि की पोएम ये। इस पोएम में ही मिल्टन ने अपनी थ्योरी ऑफ पोइट्री भी बताई है और इस पोएम में उन्होंने लिसिडस के रूप में किसको दिखाया है? अपने फ्रेंड एडवर्ड किंग को। तो that's a pastoral poem by Milton. Adonais is by Shelley and Tiresias is by Matthew Arnold. Milton's poetry is a mirror in which the writer's character is very clearly reflected. Who made this statement? तो मिल्टन की पोइट्री एक मिरर है जिसमें राइटर का कैरेक्टर जो है वो बहुत ही क्लियरली रिफ्लेक्ट होता है। हालांकि ये क्वेश्चन कई बार हो चुका, दैट्स बी। और ये हु मेड दिस स्टेटमेंट, अब इसको क्या कराऊं, तो कई बार हो चुका। The period known as the age of Milton is, Milton का पीरियड कौन सा जाना जाता है? ये एक, ये भी कोई वैसे क्वेश्चन कई बार पूछा गया है और इसमें मतलब पूछा क्या कई बार हो चुका है। मिल्टन का पीरियड कौन सा जाना जाता है? मिल्टन का पीरियड जाना जाता है उनका जेम्स फर्स्ट की मृत्यु के बाद, जब चार्ल्स फर्स्ट आए थे और उसके बाद रेस्टोरेशन पीरियड तक, तो 1625 टू 1660, चार्ल्स फर्स्ट से लेकर चार्ल्स सेकंड रेस्टोरेशन पीरियड तक। The age of Milton had three kinds of poets. Milton के समय में तीन तरीके के पोएट्स थे और इन्हीं तीन पोएट्स का प्रभाव हमें जो है इसमें देखने को मिलता है। सबसे पहले मेटाफिजिकल पोएट्स, देखिए metaphysical poets, cavalier poets and Puritan poets. और एक इसमें एक और भी आ जाता है कि स्पेंसेरियन भी आ जाता है। Metaphysicals, cavaliers, Puritan, religious, heroic, Puritan, metaphysical, romantic, dramatic, cavalier, religious, classical. तो ये है मेटाफिजिकल। मेटाफिजिकल जैसे जॉन डन, मेटाफिजिकल पोएट्स होते थे, मेटा परे फिजिकल, फिजिकल बाउंडेशंस के परे।
जिसमें जॉन डन जो कंसीट्स का यूज किया करते थे। और उसके बाद थे केवेलियर्स, जो चार्ल्स फर्स्ट के दरबार के कवि थे केवेलियर्स, और फिर थे प्यूरिटन्स। तो इसमें वैसे स्पेंसेरियन भी था एक, तो metaphysical, Cavaliers and Puritans. The line, the mind is its own place and in itself can make a heaven of hell, a hell of heaven occurs in. ये इतनी सुंदर लाइन है, ये सैटन की लाइन है and you very well know that Satan is a character in Paradise Lost. ये बहुत ही सुंदर लाइन है कि हमारा जो दिमाग है वो इतना पावरफुल है कि वो चाहे तो हेवन को हेल और हेल को हेवन बना दे। ये लाइंस Paradise Lost की लाइंस हैं, सैटन की लाइन है जो अपने फॉलोअर्स को, आ, को में जोश इंस्टिल करने की कोशिश कर रहा है। तो ये लाइन है Paradise Lost. Paradise Lost जो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि ये एक एपिक है, सेकेंडरी एपिक है। ये बिल्कुल जो एपिक लिखा गया है ये ग्रीक और लैटिन फॉर्म में ही लिखा गया है, मीडिया रस से शुरू होता है। म्यूज को इसमें इन्वोक किया गया है, इसकी म्यूज जो है वो यूरेनिया है, और यूरेनिया जो पहले जो ग्रीक मैथोलॉजी के अकॉर्डिंग एस्ट्रोनॉमी की और पोइट्री की, अब जो है पोइट्री की मानी जाती है। तो म्यूज जो है Paradise Lost में म्यूज को इन्वोक किया गया है। ये क्वेश्चन देख लीजिए। Of which poem is the following line a part? For them no more the blazing hearth shall burn. अब मैं आपको इस चीज के बारे में, ये क्वेश्चन मैंने जानबूझ के लिया है। आपको पता है ये पोएम जो है ये लिसिडस में इन्होंने दे रखी है। ये let me show you the question, ये कौन से ईयर का क्वेश्चन है, एक मिनट जरा मुझे बुक दे देना कि मैं आपको इसका ईयर बताती हूँ कि ये कौन से ईयर में ये क्वेश्चन पूछा गया था। हाँ जी, मैं आपको एक मिनट जरा बिल्कुल अभी जो है वो बताती हूँ कि ये कौन से ईयर में ये क्वेश्चन आया था। हाँ जी, ये क्वेश्चन आया है टीजीटी 2010 का क्वेश्चन है और इसमें जो है लिसिडस दिया गया है। तो मैं आप लोगों को, इवन आप लोगों के पास भी ये बुक्स वगैरह सब होंगी, प्रीवियस ईयर पेपर्स होंगे, तो ये टीजीटी 2010 का आया हुआ क्वेश्चन है। अब मैं आपको ये बताऊं कि अगर जिसने नहीं पढ़ रखा तो वो इसे यही मान लेगा। मैं ये नहीं कह रही कि 100% लोग इसे मान लेंगे, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को ये बताना चाहूंगी ये लाइन इसकी है ही नहीं। मैंने जानबूझ के ये क्वेश्चन लिया था क्योंकि ये टीजीटी 2010 में आया था। मुझे ये नहीं पता कि उन्होंने इसको लिसिडस माना है नहीं माना, मगर जो प्रीवियस ईयर्स हैं उनमें जो है ये क्वेश्चन का आंसर लिसिडस दे रखा। इसका आंसर ये नहीं है, इसका आंसर है ग्रेज एलिजी। थॉमस ग्रे का जो पोएम है elegy written in a country churchyard, जो कि एक एलिजी है, कॉमन फेट पे एक इम्पर्सनल एलिजी है जिसमें ग्रे जो है अनसंग लोगों के लिए जो है वो एक उन्होंने एलिजी लिखी कि जो लोग जो एक गांव के एक हैमलेट के लोग जो हैं जिनकी कब्रें भी पक्की नहीं है, तो उनके लिए उन्होंने कहा है कि the forefathers of the hamlet for them no more the blazing hearth shall burn, कि अब चूंकि वो लोग मर चुके हैं तो उनके लिए अब कोई भट्टी नहीं जलेगी। आंसर है इसका ग्रेज एलिजी और दिया हुआ क्या है लिसिडस। तो Lycidas is an incorrect answer, books में भी है तो काट के ठीक कर लीजिएगा। The correct answer is Gray's elegy, elegy written in a country churchyard. Now the next question is Milton was a, अब मिल्टन को क्या कहा जाता था? मिल्टन को कहा जाता था अब बिलेटेड बिलेटेड एलिजाबेथन, क्योंकि उनकी जो आ, उनको बिलेटेड एलिजाबेथन पोएट कहा जाता था क्योंकि उनकी जो पॉलिटिकल थ्योरीज थी वो बाइफेसिट, दो पॉलिटिकल थ्योरीज थी उनकी। प्यूरिटन्स की तरफ थे तो उनका जो है जो झुकाव था वो एक रिवोल्ट और उसकी तरफ था। एलिजाबेथन थे तो ही वो भी रिवोल्ट उसमें भी था, मगर उसमें ग्रीक एंड लैटिन जो वर्क्स थे उनके प्रति उनका रुझान दिखता है, तो इसीलिए उन्हें बिलेटेड एलिजाबेथन पोएट कहा जाता है। उनकी दो फिलोसफीज की वजह से, एक रिवोल्ट है, वो रिवोल्ट किसकी वजह से है? एक मोनार्की के लिए, और एक जो उनका रिवोल्ट था वो जो चला आ रहा था किसके, वही रिवोल्ट जो मोनार्की के अलावा पादरियों के अगेंस्ट और किस किस क्योंकि उन्होंने जितने भी जो रिलीजियस टेक्स्ट भी लिखे हैं उसमें भी उन्होंने कहा है कि we should read the scripture, scriptures को पढ़ना चाहिए and we should not blindly follow what the pope says. तो he was against the he was against the religious practices, वो रिलीजियस प्रैक्टिसेस के अगेंस्ट थे, जो वही सेम चीज जो रिफॉर्मेशन में बताई गई थी, तो वो उसके फेवर में थे, रिफॉर्मेशन के फेवर में थे, और इसके अलावा वो मोनार्की के भी अगेंस्ट थे। तो दो पॉलिटिकल जो है उनकी दो पॉलिटिकल दो फिलोसफीज थी उनकी, that is why he is called a belated Elizabethan poet. When Satan says, O myriads of immortal spirits, O power matchless, but with the Almighty, and that strife was not inglorious, though the event was dire, as this place testifies, in Paradise Lost, Book 1, line 622-25, he is addressed. इतनी सुंदर लाइन्स है ना सैटन की कि whenever I read the lines of Satan, तो I really admire कि कितना खूबसूरत कैरेक्टर जो है वो मिल्टन ने गढ़ा है। ओ मायरिड्स ऑफ इमोर्टल स्पिरिट्स, की थाउजेंड्स ऑफ स्पिरिट्स हैं। ओ पावर मैचलेस, कितनी मैचलेस पावर है, यानी कि तुम्हारा कोई सामना नहीं कर सकता।
But with the almighty, but यहाँ का मतलब है एक्सेप्ट, सिवाय किसके, ऑलमाइटी के। एंड that strive, वो संघर्ष वाज नॉट इनग्लोरियस। यहाँ लिटोट्स है, नॉट इनग्लोरियस मीन्स कि वो जो संघर्ष था वो कहीं से कहीं तक भी इनग्लोरियस यानी कि कम नहीं था। It was matchless though the event was dire, हालांकि उसका जो परिणाम हुआ वो बहुत ही गंभीर था। एज दिस प्लेस टेस्टिफाइज कि we are thrown from heaven to hell, लेकिन हम अब भी हारे नहीं हैं। And the mind is its own place, you can make heaven of hell and hell of heaven. कि माइंड, हमारा दिमाग इतना पावरफुल है कि हम चाहें तो स्वर्ग को भी नर्क बना दें और चाहें तो नर्क को भी स्वर्ग बना दें। इतनी खूबसूरत लाइंस हैं और ये लाइंस जो है वो सैटन अपने फॉलोअर्स से कह रहा है। तो he is telling this to his followers. Excuse me. What does uh, Milton means? What does Milton means? Uh, what does Milton mean by the word firmament in the lines? Now glowed the firmament with living sapphires, Hesperus that led dash in book 4 line 605 at Paradise Lost. Paradise Lost media res से शुरू होता है, इसमें फॉल पहले दिखाया गया है, मेन कहानी बाद में बताई गई। तो नाउ फर्मामेंट, फर्मामेंट जो बताया गया है ये मिल्टन ने, मिल्टन की जो लैंग्वेज उन्होंने यूज करी है वो ग्रैंड स्टाइल है। This word grand style was used by Matthew Arnold. तो ये मिल्टन ने ये फर्मामेंट जो वर्ड यूज करा है वो स्काई के लिए यूज करा है। Which of the following statements is true of Milton's Paradise Lost? Paradise Lost is a Protestant Homeric English epic, is a Renaissance Protestant English epic, is a Roman Catholic English epic, is a true Virgilian epic. अब अगर आप इसमें देखें तो is a Protestant Homeric English epic. अब अगर इसमें जो राइटर जो कहना चाह रहा है वो ये कहना चाह रहा है कि प्रोटेस्टेंट होमरिक, ये होमर के तो उसमें लिखा ही नहीं गया है। होमर की तरह, Homer was a Greek poet, was a blind Greek poet. उनके उसमें उन्होंने भले ही बहुत सारे एपिक्स पढ़े होंगे, मगर ये एक क्या है, ये प्रोटेस्ट है, is a Renaissance Protestant English epic, कि इसमें सैटन का जो प्रोटेस्ट दिखाया गया है वो रेनेसांस स्पिरिट को बताता है। अब रेनेसांस स्पिरिट क्या थी? रेनेसांस स्पिरिट थी रिवाइवल, रिवाइवल, रीबर्थ। किसका? Rebirth of learning. तो ये एक प्रोटेस्टेंट स्पिरिट है किसकी? क्योंकि मिल्टन को एक बिलेटेड एलिजाबेथन कहा जाता है, तो it's a Renaissance Protestant English epic. It's an English epic, ये English का सेकेंडरी एपिक है।
In book 1 of Paradise Lost, Milton invokes the heavenly muse Urania. She is the muse of, ये मैंने आपको बताया था कि मिल्टन ने बिल्कुल ग्रीक एपिक्स की तरह, लैटिन एपिक्स की तरह म्यूज को इन्वोक करा है, कविता की देवी। लेकिन ये जो म्यूज है, she is the muse. Greek mythology में यूरेनिया को पहले म्यूज माना जाता था एस्ट्रोनॉमी का, and now she is considered the muse of poetry. तो इसलिए muse of astronomy. Milton has composed the magnificent epic of Paradise Lost in. Milton ने Paradise Lost blank verse में लिखा है। तो ये देखिए, unrhymed iambic pentameter, free verse, rhymed verse, English heroic verse. Heroic verse का मतलब तो हो जाता है दो दो लाइन के कपलेट, क्योंकि एपिक जो लिखा जाता था हीरोइक कपलेट्स में लिखा जाता था। अनराइम्ड आयम्बिक पेंटामीटर का मतलब होता है राइम नहीं होना, मगर जो सिलेबल्स हैं अनस्ट्रेस्ड स्ट्रेस्ड, अनस्ट्रेस्ड स्ट्रेस्ड का उसमें पैटर्न चले। एक लाइन में पाँच स्ट्रेस्ड और पाँच अनस्ट्रेस्ड और पाँच स्ट्रेस्ड सिलेबल्स हो, यानी कि टेन सिलेबल्स हो, फाइव फीट हो, उसे कहा जाता है आयम्बिक पेंटामीटर। तो ये है unrhymed iambic pentameter. The fall of Satan depicted in book one of Paradise Lost lasted for. जब सैटन का फॉल होता है, जब सैटन को, जब जितने भी जो रिबेल एंजल्स होते हैं उनके साथ सैटन को भी हेवन से हेल में फेंक दिया जाता है। That fall took place for nine days. That नौ दिन तक सैटन का फॉल हुआ, और जब सैटन नीचे आके गिरा तो जो हेल है वो पूरी तरीके से ब्लैक, उसमें रोशनी नहीं है। और हेल को मिल्टन ने ऐसे बताया है कि उसमें जो है वो कोई वो नहीं है, बिल्कुल भी रोशनी नहीं है। और हेल में वो अपना एक मीटिंग प्लेस जो है बनाते हैं, मल्सीबर के द्वारा पेंडेमोनियम बनाया जाता है। बाइबल में पेंडेमोनियम का मतलब है ऑल द डीमंस, तो it's a place for all the demons. The opening lines of Paradise Lost are a good example of. Opening lines जो है वो मिल्टोनिक इन्वर्जन की है। इन्वर्जन का मतलब होता है जब वर्ड ऑर्डर चेंज कर दिया जाता है तो उसे इन्वर्जन कहा जाता है। जैसे सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट होता है, वर्ब पहले सब्जेक्ट बाद में ले लें, तो ओपनिंग लाइंस जो Paradise Lost की हैं वो बहुत अच्छा एग्जाम्पल है मिल्टोनिक इन्वर्जन की। और इसमें जैसे ब्लाइंडनेस विजिबल, तो विजिबल ब्लाइंडनेस, ब्लाइंडनेस विजिबल की जगह विजिबल ब्लाइंडनेस होना चाहिए था, दैट इज कॉल्ड इन्वर्जन। जब वर्ड ऑर्डर को चेंज कर दिया जाता है, that is known as inversion.
Now the next question is, Who of the following said that Milton belongs to the devil's party without knowing it? ये विलियम ब्लेक ने कहा है। The Marriage of Heaven and Hell. William Blake ने कहा है कि जब मिल्टन ने सैटन को लिखा है तो ऐसे लिखा है कि आ, लग रहा है कि मिल्टन, मतलब Milton was also in love with Satan. तो Milton was of devil's party without knowing it, ये किसने कहा है? विलियम ब्लेक ने। Who was Milton's model when he recast the first edition of Paradise Lost in 10 books to 12 books of the second edition? Milton ने जब सेकंड एडिशन लिखा, उनकी Paradise Lost पहले 10 बुक्स में आई थी, उनका मॉडल थे वर्जिल। वर्जिल ने एनियड लिखी है तो वो 12 बुक्स में है, तो मिल्टन ने वर्जिल के उस पर लिखी है, वर्जिल थे उनके model. Now the next question is, from whose work did John Milton take the epigraph to his Areopagitica? Epigraph का मतलब होता है ओपनिंग कोटेशन, जिस कोटेशन से आ, किसी भी वर्क को स्टार्ट किया जाता है उसे एपिग्राफ कहा जाता है। तो मिल्टन ने एरियोपेजिटिका का एपिग्राफ लिया है यूरिपिडस के द सप्लायंट्स से, उनका वर्क है द सप्लायंट्स। तो ये जो ओपनिंग कोटेशन है वो इन्होंने यूरिपिडस के वर्क्स द सप्लायंट्स से जो है वो ली है। ठीक है जी, तो ये हुए 20 क्वेश्चंस आपके आज, 20 क्वेश्चंस मिल्टन के हैं और उसके बाद जो है कुछ क्वेश्चंस ग्रामर के लेकर आई हूँ। तो ये थे 20 क्वेश्चंस मिल्टन के। और अब हम आगे बढ़ते हैं फिल इन द ब्लैंक्स में आपको जैसा भी जो भी इसमें है वो बताती हूँ। पहला क्वेश्चन है the train dash before I dash the station. अब अगर एक साथ दो एक्शन हो रहे हो तो जो एक्शन पहले खत्म होता है वहां पास्ट परफेक्ट, और जो एक्शन बाद में खत्म होता है उसे पास्ट इंडेफिनेट कहते हैं। आप इसको ऐसे समझिए कि पास्ट इंडेफिनेट जो होता है वो प्रेजेंट से पास्ट होता है, पास्ट इंडेफिनेट प्रेजेंट से पास्ट होता है, और पास्ट परफेक्ट पास्ट से पास्ट होता है। पास्ट से पास्ट जो होता है वो पास्ट जो है वो पास्ट परफेक्ट होता है, कि जो एक्शन पहले खत्म हुआ वो पास्ट इंडेफिनेट, जो सॉरी जो एक्शन पहले खत्म हुआ वो पास्ट परफेक्ट, जो बाद में खत्म हुआ वो पास्ट इंडेफिनेट। अब आप यहाँ देखिए कि यहाँ पर द ट्रेन, भाई हम बाद में पहुंचे, ट्रेन पहले चली गई। The train had left before I reach the station.
The plane dash for Indira Gandhi International Airport at three o'clock tomorrow afternoon. जब भविष्य के किसी फिक्स्ड प्रोग्राम को बताना हो तो प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस का यूज करते हैं। द प्लेन जो ये जो सब्जेक्ट है ये सिंगुलर है। प्रेजेंट इंडेफिनेट में सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस जोड़ देते हैं तो ये प्रेजेंट फ्यूचर का फिक्स्ड प्रोग्राम है और फ्यूचर के फिक्स्ड प्रोग्राम को बताने के लिए विल शैल यूज नहीं करते, प्रेजेंट इंडेफिनेट यूज करते हैं, प्रेजेंट कंटिन्यूअस यूज करते हैं, फ्यूचर कंटिन्यूअस यूज करते हैं और प्रेजेंट इंडेफिनेट तो करते ही करते हैं। तो यहाँ पर आएगा the plane leaves for Indira Gandhi International Airport at three o'clock tomorrow afternoon. Fish and rice dash his favourite food. जब कभी दो जो है वो आ, ऐसे नाउन्स दे रखे होते हैं जो जोड़े में यूज होते हैं, मतलब वो डबल नाउन्स होते हैं और वो यूज होते हैं एज अ पेयर यूज होते हैं, तो उन्हें कैसे पता लगाए कि वो प्लूरल फॉर्म में यूज होंगे या सिंगुलर फॉर्म में? तो बहुत आसान तरीका है, ऑब्जेक्ट देखिए। Fish and rice his favourite food, तो बात फेवरेट फूड की की जा रही है, तो ये जो है यहां पर सिंगुलर माना जाएगा। अगर ये होता fish and rice dash starchy and oily items तो आर लगा देते। तो जब कभी पेयर नाउन्स को देखते हैं तो ऑब्जेक्ट देखते हैं, सब्जेक्ट नहीं देखते। तो क्या लगेगा? Is. He dash at least thirty years old. Inference का मतलब होता है कि किसी चीज का जो है किसी चीज की अनुमान लगाना, निष्कर्ष पे पहुंचना, उसे इन्फ्रेंस, किसी चीज से कोई अनुमान लगाना तो उसे कहा जाता है इन्फ्रेंस। और इन्फ्रेंस लगाने के लिए किसी चीज का मतलब बहुत हद तक वो चीज सही अंदाजा लगाना, उसे कहते हैं, उसके लिए यूज करते हैं मॉडल मस्ट। जैसे हमने ये कहा कि उसके पास ऑडी है तो वो रिच होगा, तो ये एक इन्फ्रेंस है, अनुमान लगाया जा रहा है क्योंकि उसकी चीज को देखकर ये अनुमान लगाया जा रहा है। तो जब कोई इन्फ्रेंस लगाया जाता है तो उसके लिए मस्ट का यूज करते हैं। तो he must be at least, और मस्ट के बाद कोई भी मॉडल हो उसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, और जब वर्ब नहीं होता है तो बी लगाया जाता है। Dash you mind opening the window please. जब आप किसी से रिक्वेस्ट करते हैं तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वुड जो है वो विल की पास्ट टेंस हो जाती है। Would you mind opening the window please, ये प्लीज है, <coughs> पोलाइट रिक्वेस्ट है, <coughs> तो इसके साथ आप क्या लगाएंगे? Would. Would you please, would you please pass the salt, ठीक है, तो would you pass the salt please या would you please pass the salt. तो जब कभी भी किसी भी चीज को रिक्वेस्ट uh, के फॉर्म में कहा जाता है तो वुड का यूज करते हैं।
Now the next question is, if I dash know that you were coming, I dash you at the airport. जब किसी चीज को पास में कोई काम हो सकता था मगर किसी कारणवश नहीं हो पाया, तो वहां हम perfect conditional, past conditional, perfect tense और पास्ट कंडीशनल का यूज करते हैं। और वो जो, अ, कंडीशनल है उसका मतलब ये होता है कि अगर तुम बता देते तो हम ये काम कर लेते। तो परफेक्ट कंडीशनल उसमें क्या यूज किया जाता है, ये पास्ट की कोई कंडीशन जो पूरी हो सकती थी मगर किसी कारणवश हो नहीं पाई। If I had known that you were coming, I, uh, I would have met you at the airport. तो ये आएगा that's A, if I had known, तो इसमें ये चीज जो है लगाई जाएगी। Now the next question is, I will take dash, it doesn't matter which. मैं कोई सा भी ले लूंगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। I will take, it doesn't matter. अब इसे I will, I won't take any, I will take, अगर ये आगे नहीं लगता ना it doesn't matter which, तो हम नीदर या ईदर में से कुछ भी लगा सकते थे। अब यहां पर ये पता चल रहा है मैं तो कोई भी ले लूंगा, कोई फर्क नहीं पड़ता कौन सा, तो यानी कि कोई सा ईदर, दोनों में से कोई भी एक, तो I will take either. I am looking forward to dash you. देखिए इसमें जो लुकिंग फॉरवर्ड है इसके बाद जो ये टू है दैट्स अ प्रेपोजिशन, और प्रेपोजिशन जो होता है ये अपने बाद या तो नाउन लेता है, प्रोनाउन लेता है या जेरंड लेता है। अब आप इसमें से देखिए ये टू इन्फिनेटिव नहीं है कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ले ले, ये जो टू है ये प्रेपोजिशन है, तो ये नॉन फाइनाइट वाला कौन सा लेगा, जेरंड लेगा, और इसमें जेरंड कौन सा है, सीइंग, तो यहां आएगा that's B, I am looking forward to seeing you. Each day is your opportunity to make progress in dash imperfect world where things often go wrong. अब यहां पर है कि each day is your opportunity to make progress in an imperfect world. Imperfect है तो वॉल से स्टार्ट हो रहा है और एक जनरल सेंस में हम बात कर रहे हैं, तो इसीलिए यहां पर हम लगाएंगे। माना कि ये जो आर्टिकल है वो नाउन के लिए है, मगर लगता किसके हिसाब से है, जो उसके पहले एडजेक्टिव आ रहा है। तो each day is your opportunity to make progress in an imperfect world where things often go wrong, general sense में।
It is seen dash cricketers sometimes questions the rule framed by ICC. It is seen, ऐसा देखा जाता है क्या, that cricketers sometimes often question the rules framed by ICC. It is seen, ऐसा देखा जाता है क्या, नाउन क्लॉज है तो उसके साथ हम लगाएंगे that, and it's a conjunction, तो दैट जो है हम यहां पर लगा रहे हैं। The gathering felt silent, कि भीड़ एकदम से चुप हो गई, कब? तो जो कब का जवाब दे वो एडवर्ब क्लॉज है। एज द लीडर, जैसे ही लीडर ने बोला, कब? जैसे ही लीडर ने बोला, तो ये एडवर्ब क्लॉज है, तो यहां हम बी पे लगाएंगे as the leader spoke. It was an unfortunate day for him to see the Sensex ending with much, कि ये देखते हुए, गिरते हुए, तो that is यहां पर हम लोग लगाएंगे ending, that is ending. It was an unfortunate day for him to see the Sensex ending with much lower points, कि अनफॉर्चुनेटली देख, देखते हुए कि मच लोअर पॉइंट से सेंसेक्स जो है वो बंद हो रहा है, हो रहा था। This year the monsoon in India dash weakened by El Nino. ये बाय लग रहा है तो इससे पता चल रहा है ये पैसिव है। अब पैसिव इसमें कौन सा है वो भी आपको दिख रहा है, तो will be weakened this year the monsoon in India will be weakened by, uh, अब ये वैसे कि अल नीनो के द्वारा वीकेंड कर दिया जाएगा, ये तो है कि uh, अब इस पे तो uh, ऐसा है कि कोई काम हो चुका है उसकी के सेंस में इसे बोला जा रहा है। वैसे तो will be weakened by El Nino कि कर दिया जाएगा, तो अब ऐसा हो नहीं सकता कि पहले से पहले कयास लगा लिया जाए। वैसे ये भी हो सकता था, लेकिन इसमें ये मान लिया गया है कि द मतलब मानसून जो है this year की वजह से ये करा गया है कि इस साल मानसून को वीकेंड कर दिया गया है, किसके द्वारा? अल नीनो के द्वारा। और अगर will be लगाते तो यह कर दिया जाएगा, तो this year the monsoon in India will be weakened. अब ये अंदाजा लगाने के लिए कहा जा सकता है, तो इसमें हैज बीन जो है हमने लगाया है। This year the monsoon in India has been weakened, कि इसको जो मानसून है वो कमजोर पड़ गया है अल नीनो की वजह से। The photocopier machine was on when I came to the office this morning somebody. अब जब कहते हैं ना कभी किसी पास्ट में किसी चीज के होने की, जब बहुत ज्यादा पास्ट में जब हम कहते हैं कि ये काम पास्ट में जरूर हो गया होगा तो हम उसके लिए मस्ट यूज करते हैं, मस्ट हैव। ठीक है, तो जैसे हम बोलते हैं कि सड़कें गीली हैं तो कल रात जरूर बारिश हुई होगी, तो हम कहेंगे it must have rained last night. तो ऐसा ही है कि जब हम पास्ट में कहते हैं कि कोई काम जरूर हो गया होगा या कोई काम जरूर हो गया होगा, तो हम उसके लिए मस्ट हैव यूज करते हैं। तो यहां आएगा the photocopier machine was on when I came to the office this morning, somebody must have forgotten to turn it off. तो यहां आएगा दैट्स डी। तो क्यों आएगा? क्योंकि पास्ट में जब कोई काम हंड्रेड परसेंट हो ही गया होगा, मतलब ऐसा हम सोचते हैं, तो मस्ट हैव का यूज करते हैं। It is not good for our environment if everyone dash to drive dash own vehicles. इस सेंटेंस में या ऑप्शंस में ही गलती है। अब एवरीवन के साथ आप वांट्स लगा रहे हैं, तो एवरीवन के साथ जो उसका जो पॉजेसिव एडजेक्टिव लगाओगे वो एवरीवन, समवन, नो वन के साथ क्या लगता है? हिज। और यहाँ क्या दे रखा है? देयर। तो सारे ऑप्शन ही गलत हैं। It is not good for our environment, general sense में बोला जा रहा है कि ये हमारे एनवायरनमेंट के लिए सही नहीं है, if everyone wants to drive his own vehicle. तो इसीलिए यहाँ पर ये है, मगर इसके लिए हिज जो है वो यूज किया जाएगा। तो दैट्स ऑल फॉर टुडे। और इस TourDeForceSeries तो आपकी मैं आती ही रहूंगी और लाइव में मैं आपसे मिलूंगी बारह तारीख। Bye bye and take care, मिलते हैं कल।